Hello friends, welcome back to this channel. आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं 11 दिसंबर 2023 के इम्पोर्टेंट सारे करंट अफेयर्स जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। इस वीडियो में आपको करंट अफेयर्स के क्वेश्चन के साथ Static Gk और रिवीजन के सारे पॉइंट्स जो कि उस क्वेश्चन से रिलेटेड हैं उसको भी करते चलेंगे साथ ही में। अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो के लास्ट में क्विज भी मिलेगा आपको, तो उस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट में ज़रूर बताएं। तो चलिए चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन है हमारा, When was National Trafficking Awareness Day is observed? राष्ट्रीय तस्करी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, 11 जनवरी को। तो अब बात करेंगे 2022 के थीम के बारे में कि नेशनल ट्रैफिकिंग अवेयरनेस डे की थीम क्या रही है। Use and abuse of technology, तो ये इसकी थीम रही है। ओके, एम क्या रहा है? To raise awareness about the condition of human trafficking victims as well as to promote and safeguard their rights. Promote करना और सेफगार्ड करना उनके राइट्स को और जो भी कंडीशन चल रही है ह्यूमन ट्रैफिकिंग विक्टिम्स को लेकर के उसके बारे में अवेयरनेस फैलाना। तब स्टार्ट कब हुआ था ये? 2010 में हुआ था ये, यूएस में। अब ऑप्शंस में दिए गए बाकी सारे डेट्स को भी हम पढ़ लेंगे। तो 4 जनवरी को हम सेलिब्रेट करते हैं वर्ल्ड ब्रेल डे। 9 जनवरी को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? एनआरआई डे, प्रवासी भारतीय दिवस। इस बार कौन से नंबर का ये था? सेवनटीन्थ नंबर का था। 11 जनवरी के बारे में मैंने आपको बता ही दिया। 10 जनवरी की बात करें तो अभी कल ही हमने वर्ल्ड हिंदी डे मनाया, तो ये डेट्स को अच्छे से याद रखेंगे।
अब आ गए हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे। तो आज का दिन एक और वजह से हम याद करते हैं, किस लिए? Death anniversary of Lal Bahadur Shastri. ये सेकेंड प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के। कब से कब तक के लिए? 1964 से 66 तक के लिए। इनका एक स्लोगन बहुत ज़्यादा ही फेमस हुआ था। कौन सा वो स्लोगन था? जय जवान जय किसान। और इन्होंने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था इंडिया के फ्रीडम स्ट्रगल में। और इनकी मृत्यु किस वजह से हुई थी? कार्डियक अरेस्ट के वजह से हुई थी। ये कब डाइड हुए थे? 11 जनवरी को हुए थे 1966 में। कहाँ पर? तशकेंत उज़्बेकिस्तान में हुए थे। और बर्थ कहाँ हुआ था इनका? वाराणसी यूपी में मुगल सराय के पास 2 अक्टूबर 1904 में इनका बर्थ हुआ था। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, International kite festival started in which city? अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव किस शहर में शुरू हुआ है? तो करेक्ट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, अहमदाबाद। अब इसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे। International kite festival in Gujarat, जिसे उत्तरायण के नाम से भी कहा जाता है, ये ऑर्गेनाइज होता है with a gap of 2 years. इसे इनॉग्रेट किसने किया था? सीएम भूपेंद्र जी ने किया था। This festival of Uttarayan marks the day when winter begins to turn into summer. इस फेस्टिवल को किस चीज़ के लिए मार्क करते हैं? When the winter begins, जब विंटर बिगिन होता है टर्न होते हुए किसके तरफ? समर के तरफ। और ये कब से मनाया जाता है? 1989 से मनाया जाता है।
आगे बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो पहला पॉइंट है हमारा, it is the sign for farmers that the sun is back and that harvest season, Makar Sankranti जिसे कहते हैं और महासंक्रांति भी जिसे कहते हैं, ये अप्रोच करता है। ये साइन होता है फार्मर्स के लिए कि सन वापस आ रहा है, मतलब हार्वेस्ट सीजन वापस आ रहा है, मकर संक्रांति और महासंक्रांति के रूप में अप्रोच करते हुए। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें तो ये सिर्फ अहमदाबाद में ही नहीं मनाया जाता है, बाकी बहुत सारे शहरों में मनाया जाता है, जैसे कि सूरत, वडोदरा, राजकोट, द्वारका, सोमनाथ, ढोडू, केवड़िया, इन जगहों पे भी ये फेस्टिवल मनाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, this year kite lovers from different countries will attempt to create a Guinness World Record for the maximum number of kite flyers at the same time. तो इस बार इसे गिनीज वर्ल्ड ऑफ रिकॉर्ड में दर्ज किया जा रहा है। तो ये सर्टिफिकेशन किसने लिया है? सीएम हमारे भूपेंद्र जी ने ही लिया है। साथ ही अगर बात करें इस फेस्टिवल को ऑर्गेनाइज कौन कराता है, तो ये गुजरात टूरिज्म के द्वारा ये ऑर्गेनाइज होता है फेस्टिवल। और जी ट्वेंटी थीम रहा है इस बार का one earth one family one future. इस फेस्टिवल में टोटल 68 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया है। कौन-कौन सी वो कंट्रीज़ हैं? Australia, Canada, France, Russia, Germany, Greece, Israel, Egypt, Colombia, Denmark, New Zealand, Indonesia, Italy, Mexico, South Africa, Belgium, Bahrain, Iraq and Malaysia. ये सारी कंट्री ने इस इवेंट में पार्टिसिपेट किया है। तो ये पॉइंट अच्छे से याद रखेंगे। चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Who received the Lifetime Achievement Award at Jaipur International Film Festival? Jaipur अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में आजीवन उपलब्धि पुरस्कार किसे मिला है? तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा हमारा? Option number B, Aparna Sen ji को मिला है। अब बात करेंगे अपर्णा सेन जी के बारे में, तो ये वेटरन एक्टर भी हैं और डायरेक्टर भी रह चुकी हैं, जिनको ये लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। और जयपुर इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल का ये कौन सा एडिशन रहा है? तो ये फिफ्टींथ एडिशन रहा है। इसे फाउंड कब किया गया था? 2009 में किया गया था। साथ ही ये फेस्टिवल कब से कब तक मनाया गया है? 6 जनवरी से 10 जनवरी 2023 तक मनाया गया है। अब बात करेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे, तो इसमें हमने डिस्कस करे हैं इंपॉर्टेंट अवार्ड्स जो 2022 में दिए गए हैं। तो पहला अवार्ड है हमारा साहित्य अकेडमी अवार्ड, तो ये किसको मिला है 2022 में? अनुराधा रॉय को English लिटरेचर में मिला है। बद्री नारायण जी को मिला है हिंदी लिटरेचर में। साथ ही प्रवीण बंडेकर जी को मिला है मराठी लिटरेचर के लिए। नेक्स्ट अवार्ड है हमारा UNESCO Asia Pacific award for cultural heritage conservation 2022, ये किसको मिला है? सी एस एम वी एस को मिला है, छत्रपति शिवाजी महाराज वस्तु संग्रहालय। साथ ही अगर बात करें मिस इंडिया यूएसए इन 2022, तो ये कौन बनी है? आर्या वालवेकर बनी है। और अगर बात करें ग्लोबल एनर्जी प्राइज की 2022 के, तो ये किसको मिला है? प्रोफेसर कौशिक राजशेखरा जी को मिला है। अटल सम्मान गाइस वेरी इंपॉर्टेंट है ये। अटल सम्मान अवार्ड किसको मिला है 2022 में? प्रभु चंद्र मिश्रा जी को मिला है, in the field of science and research में मिला है।
नेक्स्ट हमारा अवार्ड है गृहा एग्जाम्पलरी परफॉर्मेंस अवार्ड 2022। तो गृहा एग्जाम्पलरी अवार्ड भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है गाइस। तो ये उड़ई को मिला है, that is unique identification authority of India को मिला है। लास्ट अवार्ड की बात करें तो S S Rajamouli won the best actor award at the New York film critics circle. New York film critics circles में एस एस राजामौली जी को बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है। अब बात करेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, president of India conferred 2022 digital India award of which edition? Bharat के राष्ट्रपति ने किस संस्करण का 2022 डिजिटल इंडिया पुरस्कार प्रदान किया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, seventh edition हुआ ये। Seventh edition under the category of seven, seven category में इसे दिया गया था। The e NAM portal got platinum award in digital empowerment of citizens category. Platinum award किसको मिला? ई नाम के पोर्टल को मिला under the category of digital empowerment of citizens category. तो अब जानेंगे हम प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के बारे में। The president of India is the head of the state of the Republic India. Republic India के ये हेड ऑफ the state होते हैं। President is the formal head of the executive, legislature, judiciary of India. इन तीनों चीज़ के फॉर्मल हेड होते हैं कौन? हमारे प्रेसिडेंट होते हैं। साथ ही एक बात और याद रखेंगे कि कमांडर इन चीफ भी इन्हें कहा जाता है आर्म फोर्सेस का, इंडियन आर्म फोर्सेस का इन्हें कमांडर इन चीफ भी कहा जाता है। मतलब सबसे ऊंचा पद इंडियन आर्मी फोर्स में किसका होता है? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का होता है। अब बात करें अगर कौन से आर्टिकल डील करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया से, तो आर्टिकल नंबर 52 से लगाई 62 तक सारे ही प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को डिस्कस करते हैं। और इनका ऑफिस टर्म होता है 5 इयर्स का, जब से ये एंटर करते हैं ऑफिस में। अभी लास्ट रीसेंट प्रेसिडेंट की बात करें तो रामनाथ कोविंद जी थे। कौन से नंबर के? ये फोर्टीन्थ नंबर के प्रेसिडेंट रहे हैं। तो 2017 से लगाई 2022 तक ये प्रेसिडेंट रहे हैं। कौन सी पार्टी से ये बिलोंग करते थे? बीजेपी पार्टी से ये बिलोंग करते थे। और प्रेजेंट प्रेसिडेंट हमारे आप जानते ही हैं, ये फिफ्टींथ नंबर की प्रेसिडेंट बनी है हमारी द्रौपदी मुर्मू जी बनी हुई हैं, जो कि बीजेपी पार्टी से ये भी बिलोंग करती हैं। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, UP global city campaign started in Uttar Pradesh for how many days? UP global city अभियान कितने दिनों के लिए उत्तर प्रदेश में शुरू हुआ है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा डी, 100 डेज के लिए स्टार्ट हुआ है। अब इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेंगे। Campaign has been launched in all the 762 urban bodies. तो ये कैंपेन लॉन्च करा गया है 762 अर्बन बॉडीज़ के लिए। एम क्या है इनका? अर्बन एरियाज़ को स्टेट से उठा करके ये ग्लोबल स्टैंडर्ड तक ले जा सकें। और ये कैंपेन किस चीज़ पे फोकस मेनली कर रहा है? Urban facilities, improving air quality, better cleanliness and beautification पे ये काम कर रहा है।
आगे चलते हैं, अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में जानेंगे। तो पहला पॉइंट यहाँ पर मैंने दिया हुआ है, urban development and energy minister कौन है? अरविंद कुमार शर्मा जी हैं। इन्होंने ये यूपी ग्लोबल सिटी लॉन्च करा है। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखेंगे कि 10 से 12 फरवरी के बीच में ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट हो रहा है। कहाँ पर? लखनऊ में हो रहा है, यूपी में। और यूपी के बारे में एक और पॉइंट याद रखें, the Terai elephant reserve establish करा गया है, दुधवा पीलीभीत पे इसे इस्टेब्लिश करा गया है। ये थर्टी थर्ड नंबर का एलिफेंट रिजर्व बना है इंडिया में। साथ ही एक और पॉइंट जानेंगे उत्तर प्रदेश का अमृत सरोवर जो कि एक लेक है यूपी में, ये जनरेट हुआ है by the Modi's government ambitious किसके मिशन के अंदर? मिशन सरोवर के अंदर। इसका एम क्या है? To conserve water for the future generation. और इसी के साथ एक और पॉइंट याद रखेंगे कि यूपी परिवार कल्याण कार्ड स्कीम किसके द्वारा लॉन्च करी जाएगी सून? सीएम योगी आदित्यनाथ के द्वारा ये स्कीम लॉन्च करी जाएगी सून। आगे बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Kevin McCarthy elected as the Speaker of the House of Representatives of which country? Kevin McCarthy किस देश के प्रतिनिधियों के सदन के अध्यक्ष के रूप में चुने गए हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option number A. McCarthy is a Republican leader, ये एक रिपब्लिकन लीडर हैं। और ये कौन से नंबर के हाउस के स्पीकर बने हैं? फिफ्टी फिफ्थ नंबर के बने हैं। अब थोड़ा आगे पढ़ेंगे, अब बात करेंगे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो पहला पॉइंट ये है कि इन्होंने रिप्लेस किसको किया है? नैन्सी पेलोसी को किया है, जो कि डेमोक्रेटिक पार्टी से बिलोंग करते थे। साथ ही नेक्स्ट पॉइंट पे हम ये बात करेंगे कि सीनेट और यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में क्या अंतर है। तो जैसे हमारे यहाँ राज्यसभा और लोकसभा होती है, वैसे ही वहाँ पर यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स और सीनेट होती है। राज्यसभा क्या होता है? Lower house of the parliament होता है। उसी तरह यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव भी लोअर हाउस कहलाता है यूएस कांग्रेस का। वेयर एज अपर हाउस क्या हमारे यहाँ कहलाता है? लोकसभा कहलाता है। उसी तरह सीनेट वहाँ का अपर हाउस कहलाता है। ओके, तो ये दोनों डिफरेंस आप समझ गए होंगे। राज्यसभा किससे रिलेट करता है? यूएस हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से। लोकसभा किससे रिलेट करता है? सीनेट। अब अमेरिका के बारे में जानें तो कैपिटल क्या है अमेरिका की? वॉशिंगटन डीसी है। प्रेसिडेंट यहाँ के कौन है? जियो बाइडेन है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which state has become the first fully digital banking state in the country? कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग राज्य बन गया है? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, केरला बन चुका है। सीएम पिनराई विजयन ने अनाउंस किया है केरला को to completely become digital in its banking services. अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पे चलते हैं। तो पहला पॉइंट है के FON, Kerala fibre optic network project. ये प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट 90% कंप्लीट हो चुका है। To reduce digital divide, digital India में जो डिवाइडेशन हो रही है उसको रिड्यूस करने में ये 90% कंप्लीट हो चुका है। क्या के फोन, के फोन का फुल फॉर्म भी कभी एग्जाम में पूछेगा तो याद रखेंगे guys, Kerala fibre optic network project इसका फुल फॉर्म है। And it will ensure internet facilities in all the states. ये इंश्योर करेगा इंटरनेट फैसिलिटीज़ को सारे स्टेट्स में।
और ये 17,155 kilometre long fibre optic cable बिछाया गया है नेटवर्क के लिए। साथ ही नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो Kerala has received three Digital India awards and its achievement in digital sector. तीन इसे इंडिया डिजिटल अवार्ड मिल चुके हैं for the achievement in digital sector में, तो इसे अच्छे से याद रखेंगे गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who has become the MD and CEO of Paytm Payments Bank? कौन पेटीएम पेमेंट बैंक के प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी बने हैं? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option number A, Surinder Chawla ji बने हुए हैं। इन्होंने रिप्लेस करा है सतीश कुमार जी को। और पेटीएम की फाउंडेशन की बात करें तो 2010 में इसकी फाउंडेशन हुई थी। साथ ही इनके फाउंडर के नाम के बारे में जानेंगे तो विजय शेखर शर्मा जी पेटीएम के फाउंडर हैं। आगे चलते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे। तो पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन पेटीएम की कौन है? 197 कम्युनिकेशन इसकी पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है। पेटीएम का हेडक्वार्टर्स की बात करें तो नोएडा उत्तर प्रदेश में है। अब यहाँ पर मैंने ऑप्शन शमशेर सिंह जी दिया हुआ था, मेघना अहलावत और अरुण कुमार सिंह दिया हुआ था। तो ये कौन कौन है? तो शमशेर सिंह है MD and CEO of SBI funds. मेघना अहलावत है new president of table tennis of federation of India की। तो ये न्यू प्रेसिडेंट किसकी हैं? Table tennis of federation of India की। और अरुण कुमार सिंह जी हैं ओएनजीसी के chairman, that is oil and natural gas corporation के चेयरमैन कौन है? अरुण कुमार सिंह जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, Home Minister Amit Shah inaugurated foundation stone of 21 development project in which state? गृह मंत्री अमित शाह ने किस राज्य में 21 विकास परियोजना की आधारशिला का उद्घाटन किया है? तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number B, Manipur. Foundation stone of 21 development project worth कितना कर रहा है? रुपीज 1311 करोड़। मणिपुर में ये इनॉग्रेशन कहाँ पर हुई थी? मोइरंग में हुई थी। आगे बात करेंगे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में तो union minister Amit Shah unveiled 165 feet tall tricolour the historic Azad Hind Fauj, मतलब 165 feet tall flag union minister Amit Shah ने अनवील किया है at the headquarters of Moirang, जो कि टॉलेस्ट नेशनल फ्लैग बन चुका है नॉर्थ ईस्ट रीजन का। मणिपुर के बारे में बात करें तो गवर्नर यहाँ के हैं ला गणेशन, सीएम की बात करें तो एन बीरेन सिंह जी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, India surpasses home to become third world largest auto market. Bharat किससे आगे निकलकर तीसरा सबसे बड़ा ऑटो बाजार बन गया है? तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, जापान से आगे निकल गया है ये। तो according to Nikkei Asia report, India has become the third world's largest auto market. India बन चुका है third world largest auto market. इसको सरपास मतलब किसको पीछे करते हुए? जापान को।
आइए थोड़ा सा इसके बारे में पढ़ लेते हैं। तो India new vehicle sales work कितना है? इंडिया का new vehicle sale 4.2 million units है, वेयर एज जापान का है हमारा 4.2 मिलियन यूनिट्स, तो इसीलिए ये सरपास कर चुका है जापान को। अब अगर top three world's largest auto market की बात करें तो पहले नंबर पे आती है चाइना, दूसरे नंबर पे आते हैं यूएस और थर्ड नंबर पर हमारी इंडिया आती है। अब आ जाते हैं अपने क्विज ऑफ द डे पे। आज का क्वेश्चन है जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में करके बताना होगा गाइस। तो क्वेश्चन है, which state has become the first fully digital banking state in the country? कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग राज्य बन गया है? ऑप्शन नंबर ए है केरला, बी है आंध्र प्रदेश, सी है अहमदाबाद, डी है मध्य प्रदेश। तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कौन सा ऑप्शन सही है। साथ ही उससे रिलेटेड जो मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताया है आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में, उसे भी अगर थोड़ा बहुत याद हो तो मेंशन करने की कोशिश ज़रूर करें। Thank you guys for watching this video. अगर ये वीडियो पसंद आया हो आपको तो प्लीज़ इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब का बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।